नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne मेरी नज़र से। इस कार्यक्रम में हम इन दिनों कुछ एपिसोड्स की एक स्पेशल श्रृंखला कर रहे हैं जो आज़ादी के 75 साल को मनाते हुए आज़ादी और राष्ट्रीय आंदोलन के इर्द गिर्द जो घटनाएँ थी उनके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं विशेष एक्सपर्ट्स और मेहमानों के साथ। हम सब लोग जानते हैं कि आज़ादी के लड़ाई में कई सारे पड़ाव थे, कई हाई पॉइंट्स थे, कई लो पॉइंट्स थे। लंबे फेजेस के लिए कुछ खास आंदोलन नहीं होते थे। 1942 में एक बहुत बड़ा एक मूवमेंट हुआ था, Quit india movement, भारत छोड़ो आंदोलन, अगस्त क्रांति भी इसके बारे में कहा जाता है। इस साल उसके 80 साल या एटीएथ एनिवर्सरी हम लोग मनाएँगे, साथ साथ 75 साल आज़ादी के पूरे होने पे भी। तो इसके बारे में हमारे साथ बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं डॉक्टर श्रीमंजरी, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के मिरांडा हाउस में इतिहास की प्रोफेसर हैं। तो डॉक्टर श्रीमंजरी, सबसे पहले तो हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद कि इतने एक महत्वपूर्ण घटना के लिए आप चर्चा करने के लिए हमारे बीच में आए।
शुक्रिया।
सबसे पहले जो मेरे दिमाग में जो सवाल आता है, भारत छोड़ो आंदोलन, Quit india movement में थोड़ी बहुत हिंसा हुई थी। गांधी जी और पूरे जो राष्ट्रीय आंदोलन था इसका सिग्नेचर था नॉन वायलेंस और गांधीयन प्रिंसिपल्स। तो ये कैसे हुआ कि कुछ अलग किस्म का एक आंदोलन हुआ जो शायद हम आगे बात करेंगे कि शायद एक तरह से डिसाइसिव हो गया कि जिसके बाद अंग्रेजों का हिंदुस्तान में रहना बहुत नामुमकिन हो गया।
ये जो आपने सवाल पूछा,
जी।
ये बहुत महत्वपूर्ण है और ये बहुत बार पूछा भी गया है कि जो 1942 का जो आंदोलन था, जिसे कई इतिहासकारों ने अगस्त क्रांति कहा है, अंग्रेज़ी में हम इसे Quit india movement कहते हैं, ये इससे पहले के जो गांधीयन मूवमेंट्स थे, जो गांधीयन आंदोलन थे, उनसे कुछ मेल भी खाता था और कई तरीके से अलग भी था।
जी। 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 हम्म, हम्म। जी।
जब इसकी शुरुआत हुई, या हम कह सकते हैं जब इसके बारे में पहल हुई, चर्चा हुई, यहाँ पर मैं केवल Congress as a political party की बात कर रही हूँ, जब उसके अंदर चर्चा शुरू हुई तो समय था लगभग हम कह सकते हैं 1942 के कुछ पहले के महीने, मार्च अप्रैल 1942, जब जैसे कि आ, हम सब विदित हैं कि क्रिप्स मिशन आया था, तो काफ़ी उम्मीदें उम्मीदें उस वक्त तक।
चर्चा हुई, हाँ। जी। हम्म। क्रिप्स मिशन क्या था?
क्रिप्स मिशन भेजा गया था भारत अंग्रेज़ अंग्रेज़ सरकार, जो ब्रिटेन की जो अंग्रेज़ सरकार थी, वो एक पहले से ही प्रक्रिया थी क्योंकि हम ना केवल स्वाधीनता की मांग कर रहे थे मगर हम संवैधानिक परिवर्तन भी चाहते थे।
अंग्रेज़ सरकार द्वारा। हाँ। जी।
और ये एक मांग बहुत प्रबल हो चुकी थी कि अब एक ऐसा संविधान बनना चाहिए जिसमें जो भारतीय रिप्रेजेंटेटिव्स हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ की, उनका मतलब उनका योगदान मैक्सिमम होना चाहिए और उसमें हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए।
जी। मतलब 1935 के आगे भी जाके
1935 के आगे भी हमें ये अंदेशा मिलता है।
जी हमें जी।
कई ऐसी लेखनियाँ आजकल आई हैं जो नए स्रोतों पर आधारित हैं और पहले की भी कुछ लेखनियाँ हैं जो हमें बताती हैं कि जब ये जब स्वाधीनता के बारे में चर्चा प्रारंभ हुई, यानी कि 19वीं शताब्दी के आखिरी दशकों में या 20वीं शताब्दी के शुरुआती दशकों में, तब से हम न केवल स्वाधीनता की बात कर रहे थे मगर कहीं ना कहीं हम ये जानते थे कि हमें एक संविधान पर भी हमें एक अलग किस्म की पहल चाहिए जो हो नहीं रही थी।
हम्म। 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 जी।
अंग्रेज़ी सरकार भी ये जानने लगी थी 1909 के बाद, 1909 से पहले, उससे पहले और उसके बाद भी कि अब
जब हम 1909 की बात करें तो आप मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स की बात करें।
मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स और उसके पहले भी कि कहीं ना कहीं भारतीयों को अधिक सदस्यता देनी पड़ेगी, हिंदुस्तानियों को अधिक सदस्यता देनी पड़ेगी, उनकी संवैधानिक मांगे भी हमें कहीं ना कहीं उस पर चर्चा करनी पड़ेगी।
हम्म। जी।
वो मानने के लिए तैयार नहीं थे, तो एक खींचातानी, पॉलिटिकल खींचातानी।
तो उसी प्रोसेस के चलते क्रिप्स मिशन आई।
क्रिप्स मिशन एक उन आखिरी मिशंस में से था उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, जो कुछ ऐसे आ, मसले लेकर आया था, प्रपोजल लेकर आया था, जिस पर हम जो आने से पहले हमारी बहुत उम्मीदें थीं कि प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध छिड़ चुका है और हमने अपने स्वाधीनता आंदोलन में अब ये काफ़ी साफ-साफ कह दिया था कि हमें स्वाधीनता चाहिए।
प्रपोजल्स लेके आए। हम्म।
हम जानते हैं ये 1930, 1929, 1930 में हमने ये क्लियर कर दिया था।
हम्म। से स्पष्ट कर दिया था हाँ।
मगर जो क्रिप्स मिशन आया उसने यह डिक्लेयर किया कि हाँ, हम कुछ मांगे तो स्वीकार करेंगे, मगर हिंदुस्तान को डोमिनियन स्टेटस दिया जाएगा और वो भी युद्ध के बाद।
डोमिनियन स्टेटस का एग्जैक्ट मतलब जरा बताएँ।
हाँ, डोमिनियन स्टेटस का आ, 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 का मतलब मतलब आ, हम आ, यह होता है कि अंदरूनी प्रशासन में तो भारतीयों को, प्रोविंसेस को छूट होगी, एक सरकार बनेगी भारतीयों की, मगर अंग्रेजी और हमें डिप्लोमेसी और फॉरेन पॉलिसी पर कुछ अधिकार नहीं होगा।
लेकिन केंद्र सरकार अंग्रेज़ों के कंट्रोल में रहेगी। ओके।
तो कई विश्व के दूसरे देशों को भी उन्होंने डोमिनियन स्टेटस दिया था।
हाँ।
तो ये कहा कि युद्ध जब खत्म होगा, उससे पहले नहीं, युद्ध जब खत्म होगा तो हम डोमिनियन स्टेटस देंगे।
और जबकि हिंदुस्तान के जो राष्ट्रीय आंदोलन के नेता थे उनकी मांग थी कि नहीं हमको आज़ादी की तरफ बढ़ना चाहिए।
बढ़ना है, खासकर कांग्रेस की तो ये डिमांड थी ही।
तो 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 भारत छोड़ो आंदोलन का पृष्ठभूमि यही है कि क्रिप्स मिशन आई, उन्होंने जो प्रपोजल्स दिए वो प्रपोजल्स एक्सेप्टेबल नहीं हुए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन के नेताओं को, और इसीलिए ये कॉल दिया गया कि भारत छोड़ो।
जी। बिल्कुल, ये बिल्कुल, ये एक प्रकार की जी जी।
लेकिन भारत छोड़ो, युद्ध चल रहा है, उस बीच में आपने एक आपने मतलब जो राष्ट्रीय आंदोलन के जो नेता थे, हिंदुस्तान में भी एक तरह से राजनीतिक टर्बुलेंस की सिचुएशन क्रिएट कर दी।
हाँ। बिल्कुल।
तो क्या ये सही था?
मैं यही जोड़ना भी चाहती थी पिछले प्रश्न के उत्तर में ही कि एक प्रकार की पृष्ठभूमि नहीं थी, एक प्रकार का बैकग्राउंड नहीं था।
हाँ। जी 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 जी
जैसे आपने स्वयं कहा, खुद कहा कि ये टर्बुलेंस का दौर था और जो नेचर ऑफ टर्बुलेंस है, जो टर्बुलेंस की जो प्रकृति थी, वो उसको हमें अनेक नज़रियों से देखना पड़ेगा, उसके अनेक आयाम थे।
जी
और उसमें से एक था 1942 तक आते आते बदलती हुई परिस्थितियाँ, केवल अंदरूनी परिस्थितियाँ नहीं, विश्व पटल पर भी। तो द्वितीय विश्व युद्ध वहाँ पर आ जाता है और उससे भी ज़्यादा जो जापान अग्रसर हो गया 1941 के बाद। 1941 के खासकर हम कह सकते हैं पहले महीनों में 1941 के आखिर में उसने रेड्स प्रारंभ कर दिए, जैसे कि कलकत्ता, हावड़ा, बंगाल में कलकत्ता, हावड़ा इत्यादि क्षेत्रों पर एयर रेड्स प्रारंभ कर दिए।
जी
जाप, जापान की एंट्री हो गई विश्व युद्ध में, इससे पहले वो उतना अग्रसर नहीं था। तो अब जब वो हुआ, पर्ल हार्बर उससे पहले हो गया, फिर जापान ने जब एंट्री करी तो साउथ ईस्ट एशिया, जो दक्षिणी पूर्वी एशिया है, उस उसमें एक प्रकार से राजनीतिक जो दबदबा है वो बदलने लगा, अंग्रेज़ों का राजनीतिक दबदबा।
बिल्कुल। ओके।
और उसके बाद जो महीने आए 1942 के जनवरी, फरवरी, मार्च तक आते आते उनके हाथ से सिंगापुर छूट गया, मलाया छूट गया, बर्मा जिसे हम म्यांमार कहते हैं वो उनके हाथ से निकल गया, अंडमान का जो द्वीप है वो उनके हाथों से निकल गया।
हम्म। जी। जी।
तो जापान एक प्रकार से अब भारी था।
तो एक तरफ मतलब अंग्रेज मतलब british पावर को कमजोर होते देखते गांधी जी और बाकी राष्ट्रीय आंदोलन के नेता ने सोचा कि ये मौका बहुत ही अपॉर्चुन है, हमारे मांगों को एस्केलेट करें और क्रिप्स मिशन ने जो चीज़ें नहीं मानी तो हम उसको पूरी तरह से रेज करें और एक अल्टीमेटम दे दें उनको।
बिल हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि कांग्रेस केवल अब केवल एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी जो ये डिमांड कर रही थी। अब अनेक political parties late nineteen nine mid nineteen thirty से ये डिमांड करने लगे थे। कई बार वो कांग्रेस की छत्रछाया में रहते हुए डिमांड करते थे, मगर अब उनकी एक अलग पहचान भी बन चुकी थी।
लेकिन हम तो पढ़ते हैं कि Quit india movement के बारे में हिंदुस्तान में अलग अलग जो राजनीतिक फोर्सेस थे कई जैसे मुस्लिम लीग अपोज थी, हिंदू महासभा, Rashtriya Swayamsevak Sangh, Communist Party of India उस समय तो खैर यूनाइटेड ही थी।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ। हाँ। बिल्कुल।
तो ये सब Quit india movement, भारत छोड़ो आंदोलन को सपोर्ट नहीं किया था। कांग्रेस के अंदर भी क्या विभाजन थे, कुछ अलग मतभेद थे, तो उसके बारे में जरा बताएँगे?
बिल्कुल जी बहुत जी बिल्कुल मतभेद थे। उनमें से एक स्ट्रॉन्ग वॉइस जिसे हम कह सकते हैं, जो भारत छोड़ो आंदोलन के पक्ष में नहीं था, वो थे हमारे दक्षिण भारत मद्रास, खास करके मद्रास मद्रास प्रोविंस के नेता राजगोपालाचारी, जो काफ़ी सीनियर कांग्रेस के नेता थे।
हम्म। जी। नहीं, बिल्कुल बहुत वरिष्ठ नेता थे।
तो उनका ये कहना था कि भारत छोड़ो आंदोलन जैसा आंदोलन इस वक्त हमें नहीं छेड़ना चाहिए। आ, कारण अनेक थे पॉलिटिकल पार्टीज और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के उसके विरुद्ध होने के लिए। मुस्लिम लीग का अब एक
नहीं तो राजागोपालाचारी का क्या विचार था, मतलब क्यों क्यों ये सही समय नहीं है?
आ, उनका वो और कुछ दूसरे मॉडरेट्स थे इससे पहले, थोड़े से साल पहले, जैसे कि तेज बहादुर सप्रू, कुछ मॉडरेट लीडर्स थे तेज बहादुर बहादुर सप्रू के साथ साथ कुछ हद तक राधा कृष्णन भी, जिन्होंने एक दस्तावेज पहले भेजा था चर्चिल के पास, एक एक प्रकार का पेटिशन कि आप हमें एक अलग किस्म की सरकार दें।
जी। जी। जी।
ये जो अभी तक चलता आ रहा है, जो पराधीनता, जो हम मतलब जिसने पराधीनता के प्रश्न पर भारतीयों को इतना मतलब उत्तेजित किया है, उसको बदलने का समय आ गया है। आप आपको ज़रूर अपनी अपनी राजनीतिक जो नीतियां हैं उसको बदलनी पड़ेंगी।
जी।
तो तब उसको माना नहीं गया, डोमिनियन स्टेटस दिया गया।
तो तो ये ये लोग ने जो पिटीशन दिया तो कांग्रेस हाई पॉइंट्स के अलावा, आंदोलन के अलावा पिटीशंस की राजनीति बहुत करती आ रही थी, तो उनको लगा कि इसी को इस दौर में पिटीशंस की राजनीति को ही कंटिन्यू करना चाहिए।
तो ये कह रहे थे, हाँ हाँ, उस वक्त, हाँ हाँ, बहुत करती आ रही थी। कुछ कुछ नेताओं को ऐसा लगा, मगर राजगोपालाचारी जैसे नेता और कुछ अन्य भी यह भी सोचते थे कि ये समय अंग्रेज़ों के विरुद्ध जाने का नहीं है।
जी। हम्म।
एंटी वॉर मेंटालिटी को प्रोत्साहित करना एक प्रकार से फासिज्म को बढ़ावा देना है।
जी। जी।
तो कुछ इसलिए भी पीछे हटे कि ये समय सही नहीं है।
ये यही कारण मेरे ख्याल से कम्युनिस्ट पार्टी का भी था कि एंटी फासिस्ट फोर्सेस कमज़ोर पड़ जाएँगे, कि फासिज्म की लड़ाई को भी देखना चाहिए और इसकी वजह से अगर हमको कुछ दिन के लिए, कुछ समय के लिए हिंदुस्तान के अगर हमको राष्ट्रीय आंदोलन को होल्ड करके स्थगित करके रखना चाहिए तो वो ठीक है।
हाँ, ये एक कारण था स्थगित करना, होल्ड करना। आ, जहाँ तक वामपंथी दलों का प्रश्न है, आ, उनमें से एक कम्युनिस्ट पार्टी और कुछ और भी थे, सीएसपी भी था, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी भी था।
जी। हाँ, सीएसपी भी था, हाँ, हाँ।
तो दोनों के बीच में अलग मत था भारत छोड़ो आंदोलन को लेकर।
सीएसपी हालाँकि तब तक अलग नहीं हुआ था, कांग्रेस के अंदर ही फ़ंक्शन करता हाँ।
थोड़ा सा अलग अलग नहीं हुआ था, कांग्रेस के अंदर ही फंक्शन कर रहा था। आ, मगर जहाँ तक वामपंथी दल का कहना है, उनकी राजनीति में थोड़ा आ, हम थोड़ा तो नहीं कह सकते हैं, एक प्रकार से बड़ा परिवर्तन आया जब रूस पर अटैक हुआ।
जी।
तो जब एक्सीज पावर्स ने, खासकर जर्मनी ने अटैक किया, तो कहीं ना कहीं ये वॉइसेस हमें सुनने को मिलती हैं कि अब ये जो आ, आ, मतलब अब हम आ, ये जो आ, पूरी राजनीतिक राजनीति है वॉर से रिलेटेड, वो अब थोड़ी अलग हो गई है।
जी।
और अब हमें अब ये पीपल्स वॉर बन गया है, मगर इस पीपल्स वॉर में हमें एक्सी ऐसा कोई एक्शन नहीं लेना चाहिए जो एक्सीज एंटीफाई, हाँ, वीकन नहीं करना चाहिए, एलाइड पावर्स को सपोर्ट करना चाहिए, एक्सीज को नहीं।
हमें हमें एंटी फासिस्ट फोर्सेस को मज़बूत करना चाहिए, उनको वीकन नहीं करना चाहिए। और अगर हम राष्ट्रीय आंदोलन का गियर को चेंज करें तो वो वीकन होगा।
जी जी। मगर मैं ये कहना चाहती हूँ इसके साथ साथ कि ये इनका एक बहुत डोमिनेंट ओपिनियन था, मगर जब भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो जाता है तो हम देखते हैं कि अनेक प्रोविंसेस में, खासकर जब भारत छोड़ो आंदोलन नगरों से रूरल एरियाज की तरफ शिफ्ट करता है, करीब अगस्त में शुरू होता है, करीब सितंबर तक आते आते हम देखते हैं कि कुछ रूरल बेसेस स्टॉर्म सेंटर्स की तरह उभर कर आने लगे थे, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर 1942 तक आते आते।
जी। जी। बिल्कुल। जी।
वहाँ पर नेता अरेस्ट हो चुके थे, मगर हाँ हाँ जो लोकल
लेकिन तब तक तो नेता सब अरेस्ट हो चुके थे, फिर भी स्पॉन्टेनियसली आंदोलन चल रहा था। तो एक तरह से वाकई मास मूवमेंट था ये।
वाकई मास मूवमेंट बन गया ये, और शायद लीडरशिप ने भी ये सोचा नहीं था कि ये ये रूप ले लेगा।
हाँ।
तभी लिनलिथगो ने कहा कि ये तो अठारह सौ सत्तावन की याद दिलाता है, ये इतना गंभीर है कि ऐसे लगता है अठारह सौ सत्तावन दोहरा, मतलब फिर से उस, उस हाँ रिपीट हो रहा है।
बिल्कुल, फिर से रिपीट हो रहा है, हाँ। मतलब उन्नीस सौ उन्नीस, बीस, इक्कीस की की आंदोलन और तीस इकतीस के दांडी मार्च के बाद के आंदोलन, उनसे कहीं ज़्यादा इसने तो इसका प्रभाव पकड़ लिया और ज़ोर पकड़ लिया लोगों के बीच।
लोगों के बीच में, आम जनता के बीच में, आम जनमानस के बीच में, और जनमानस के भी अलग अलग तबकों के बीच में।
लेकिन ये एक पिक्यूलियर विडंबना थी कि एक तरफ तो जनमानस के बीच में ये आंदोलन फैलता जा रहा था और उसके साथ साथ ही मुस्लिम लीग का तो खैर चलिए समझ में आता है, उनके भविष्य ऑलरेडी हिंदुस्तान में इस तरह के हिंदुस्तान में नहीं था, लेकिन हिंदू महासभा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, इनका क्या कारण था? इनका तो कोई कम्युनिस्टों की तरह कोई मोटिवेशन नहीं था कि हमको एंटी फासिस्ट फोर्सेस को वीकन नहीं करना चाहिए, तो इनका क्या लॉजिक था?
देखिए, इस वक्त तक जो सांप्रदायिकता की जो राजनीति थी वो एक अलग, वो सामने आ चुकी थी।
जी, वो भी सामने आ चुकी थी। जी।
आ, मगर एक दिलचस्प बात यह है कि जब हम रूरल एरियाज़ में 1942 के दौरान क्या हुआ ये देखते हैं, तो ये जो मेन स्ट्रीम में डोमिनेंट ट्रेंड्स हैं कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज कह रही हैं कि हम हिस्सेदारी नहीं लेंगे और, और ये कारण है, और कुछ कहती हैं कि हम करेंगे क्योंकि स्वाधीनता इसके साथ जुड़ी है, वो रूरल एरियाज़ में आते आते कहीं ना कहीं अलग रूप ले लेता है क्योंकि आ, जो मेन आइडियोलॉजी है और जो लोकल एजेंसीज हैं उनमें काफ़ी फ़र्क था।
जी।
तो कई एरियाज़ में हम देखते हैं जैसे कि तमलुक और कोंटाई मिदनापुर में, जहां पर 1942 आंदोलन ने बहुत उग्र रूप लिया, यहाँ तक कि वहाँ एक पैरेलल गवर्नमेंट भी चली, ताम्रलिप्त जातीय सरकार, जैसे सतारा में भी हुआ।
जी। बिल्कुल।
तो इन एरियाज़ में ये लोग अलग नहीं रह पाए। वामपंथियों के साथ साथ हम देखते हैं कि कई जिन्हें हम सांप्रदायिक तत्व मानेंगे उन्होंने भी हिस्सेदारी ली। मुस्लिम लीग शायद एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी थी मगर जो मुस्लिम लीग से जुड़े हुए, यानी कि पार्टी मेंबर्स नहीं, मगर जो जनमानस था वो उससे प्रभावित हुआ और उनकी हिस्सेदारी हम देखते हैं, नहीं तो इतने बड़े लेवल में इम्प्रिजनमेंट, इनकार्सरेशन नहीं होता।
जी। और शायद यही प्रेशर था कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी अल्टीमेटली जाके बंगाल सरकार से इस्तीफा देते हैं, बहाना कुछ और देते हैं, लेकिन मूल कारण ये था कि उनको अगर अपनी राजनीतिक क्रेडिबिलिटी को रिटेन करना होता तो उनको इस्तीफा देना बहुत ज़रूरी हो था।
बिल्कुल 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 जी जी बिल्कुल हाँ। तो मैं इस तरफ ध्यान दिलाने की कोशिश कर रही हूँ कि हमें अनेक लेवल्स पर इस आंदोलन को बढ़ते हुए, फैलता हुआ देखना पड़ेगा।
जी।
हम केवल डोमिनेंट पॉलिटिकल पार्टीज के नज़रिए से इसे नहीं देख सकते। जब इसने जनमानस को प्रभावित किया, जो युद्ध के, युद्ध से जुड़े हुए अनेक फिनोमिना को देख रहे थे, जैसे कि इवैक्यूएशन, जैसे कि रेफ्यूजीज़ का आना बर्मा से और उनकी हालत, जैसे कि स्कॉच्ड अर्थ पॉलिसी, जिसका जीवंत उदाहरण बंगाल में हमें मिलता है डिनाइल पॉलिसी के रूप में। तब जब लोगों के एक्सपीरियंसेस नाना प्रकार के थे जो केवल पॉलिटिकल पार्टीज के स्टांस के साथ जुड़े नहीं थे, तो उनको लगा कि वास्तव में अंग्रेजी सरकार हिल चुकी है और वो जाते जाते, क्योंकि उन्हें लगा जापान ज़रूर विजयी होगा, और ये हमें अनेक स्रोतों से पता चलता है।
हम्म।
उस वक्त के रेडियो ब्रॉडकास्ट जो जापान से आ रहे थे, जो जो सर जो सुभाष चंद्र बोस हाँ बोस एक्टिव हो जाते हैं।
हम्म। बोस उस समय सुभाष चंद्र बोस भी एक्टिव हो जाते हैं। हाँ।
तो जो उन्हें पता चल रहा था कि समय बदल रहा है, माहौल बदल रहा है, उसके साथ साथ आर्थिक प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ने लगी थी, इन्फ्लेशनरी टेंडेंसीज बढ़ रही थी, फैमिन आता है बंगाल में उन्नीस का, तो लोगों की धारणा अब बढ़ कि अब ये सरकार खत्म होनी चाहिए, तो हिस्सेदारी ज़रूरी है, ये भी कहीं ना कहीं दिखता है।
तो तो हम यूँ कह सकते हैं जी बंगाल में हाँ हाँ। तो तो हम ये कह सकते हैं अब हमारे डिस्कशन की अंतिम पड़ाव की तरफ बढ़ते हुए कि भारत छोड़ो आंदोलन से इतना प्रेशर बना कि अंग्रेज़ों का हिंदुस्तान में राज करने का जो मॉरल स्टैंडिंग था वो पूरी तरह से ख़त्म हो गया।
जी बिल्कुल सही।
आंदोलन बेशक अपने आप पीटर आउट कर गया हो और हाँ।
अपने आप पीटर आउट किया और बर्बरता का इस्तेमाल किया, मिलिट्री जो तैनात थी उसका भरपूर इस्तेमाल किया गया इसको कुचलने।
जी। कुचलने के लिए वो हुआ, लेकिन उसके बाद इनएविटेबल हो गया कि बस वक्त कब होगा, हिंदुस्तान की आज़ादी के दरवाजे खुल गए।
जी जी हाँ,
हाँ। सवाल ये था कि कब सब कुछ पूरा रास्ता बन जाएगा और किस तरह से बनेगा, ऐसा लगता है आपको?
किस तरह से हाँ, कुछ कुछ हद तक ऐसा लगता है। और मैं यह भी कहूँगी इसके साथ साथ कि 1944 और 1945 तक आते आते कुछ नए प्रश्न भी सामने आने लगे थे। और कुछ स्थानों पर हम देखते हैं कि 1942 का आंदोलन बरकरार रहा और उनमें से नई आवाज़ें आने लगी।
जी।
जैसे सतारा में प्रति सरकार, उसमें जो जातिवाद के खिलाफ आवाज़ प्रबल होने लगी थी पहले से ही, वो और उभर कर आई।
जी। जो जो बाद में आज़ाद हिंदुस्तान में भी रेजोनेट होते रहे,
बिल्कुल, ज़मीन को लेकर प्रश्न, भूमि को लेकर प्रश्न, लेबर एजिटेशंस होने लगे,
जो हम कहते हैं कि लाइवलीहुड कंसर्न्स उसमें आर्टिकुलेट होने लगे, सिर्फ नेशनल एस्पिरेशंस नहीं बन बच बचे।
आर्टिकुलेट होने लगे नहीं थे। और अलग-अलग स्थानों पर ये जो आर्थिक प्रश्न थे, इन्होंने अलग रूप लिया, जिनसे उस जो राजनीतिक परिवर्तन है उसकी दिशा कहीं ना कहीं बदलने लगी।
जी।
जैसे कि जब हम पूर्वी बंगाल की तरफ देखते हैं तो वहाँ पर फैमिन की वजह से जो भूख भूख की जो स्थिति थी, जो अनाहार की स्थिति थी, वो तो इतनी प्रबल हो गई कि नई वहाँ पर मुस्लिम लीग का ये प्रोपेगेंडा ज़रूर काम आया कि अगर बंटवारा होगा तो आपको ज़मीन भी मिलेगी और अन्न भी मिलेगा।
जी। जी।
तो 44, 45, 46 तक आते आते कुछ नए ज़रूरतें लोगों की उभर कर आने लगी थी, नई परेशानियां बढ़ने लगी थी।
जी।
राजनीतिक दलों का रुख भी राजनीति की तरफ बदलने लगा।
एक आखिरी सवाल आपसे, चूंकि इतिहास महत्वपूर्ण है आज के कॉन्टेक्स्ट में भी, भारत छोड़ो आंदोलन से आज के हिंदुस्तान जिस दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, हम लोग क्या सीख ले सकते हैं?
आ, मेरे विचार से एक बहुत बड़ी सीख यह है कि परिवर्तन कभी भी मुमकिन है। तो यदि सत्ता काफ़ी उपद्रवी हो जाती है तो बदलाव लोगों से ही आ सकता है, जैसे कि हम भारत छोड़ो आंदोलन में देखते हैं।
बहुत बड़ी बात की इसी पॉइंट पे बहुत धन्यवाद, आप हमारे इस कार्यक्रम में आए और इसमें शामिल हुए।
शुक्रिया।
तो परिवर्तन कभी भी हो सकता है, ये है लास्टिंग टेकअवे डॉक्टर श्रीमंजरी की भारत छोड़ो आंदोलन पे हमारी जो बातचीत हुई। इस कार्यक्रम को देखने के लिए बहुत धन्यवाद।